Hi friends, कैसे हैं आप सब? आप सभी का बहुत वेलकम है s.a.classess में। दोस्तों, मैंने आप लोगों को new labour code में से एक कोड ऑलरेडी दे दिया है जो कि है कोड ऑन वेजेस 2019। अब हम लोग न्यू कोड के ऊपर बात करेंगे जो है the OSHC code 2020 और उसका फुल फॉर्म है the occupational safety health and working condition code 2020। दोस्तों, मैंने आप लोगों को जिस तरीके से कोड ऑफ वेजेस 2019 बताया था, आप लोगों को वो तरीका अच्छा लगा, इसीलिए ये नोट्स भी आपको सेम उसी टाइप से मैं समझा रही हूँ। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। सबसे first ministry labour and employment. जैसा कि कोड ऑफ वेजेस 2019 किसके अंदर था, तो वो ministry of labour and employment के अंदर था, तो सेम ये कोड भी OSHC code भी ministry of labour and employment के अंदर में आता है। ठीक है, मैंने 2019 कोड पढ़ाते वक्त आप लोगों को अच्छे से एक्सप्लेन किया था कि new labour code क्यों आया। मैं अभी आपको थोड़ा शॉर्ट में बता देती हूँ। सो, दोस्तों, हमारे इंडिया में बहुत सारे एक्ट हैं, बहुत सारे एक्ट, ठीक है, तो इन सब में बहुत सारे सेक्शंस हैं, बहुत मतलब लगभग नहीं भी तो हज़ारों सेक्शंस हैं और सब में कहीं ना कहीं बातें भी सेम मिलती है, तो कन्फ्यूज़न बहुत ज़्यादा होता है। कोई एक दूस-, दूसरे कोई एक एक्ट दूसरे एक्ट के ऊपर बहुत कई बार प्रॉब्लम भी क्रिएट कर देता है। तो इसीलिए हमारी गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि वर्कर्स के हेल्थ और सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए कुछ कोड को समराइज़ कर देते हैं और एक ऐसा एक्ट बनाते हैं जो कि इजी हो, पढ़ने में भी इजी हो, समझने में भी, अप्लाई करने में भी इजी हो, और उसका मेन मोटिव होना चाहिए कि वर्कर्स का हेल्थ और सेफ्टी ध्यान रखा जाए। यहाँ पर वर्कर वर्ड को बहुत ध्यान दिया गया है कि जो भी अच्छा होगा वो वर्कर के हित में जो होगा वो ही इस एक्ट में किया जाएगा। कब कभी अगर कोई एग्ज़ाम में आप लोगों को ऐसा क्वेश्चन मिले जो आप लोग पढ़ के नहीं गए हो, अगर आपको लॉजिक लगाना हो तो आप एकदम यही लॉजिक लगाना कि कौन सा चीज़ ऐसा होगा जिससे वर्कर का हित होगा, बस ये सारे एक्ट में उसी को लेकर बात की गई है। सो OSHC code आया था लोकसभा में सितंबर 19, 2020 में, फिर पास हुआ ये सितंबर 22, 2020, यानी कि 20, 21, 22 तीन दिन में ये पास हो गया। और राज्यसभा में ये दूसरे दिन यानी कि सितंबर 23, 2020 में पास हुआ। अब हम बात करते हैं दोस्तों कि इसमें हमारे कौन-कौन से एक्ट कंसोलिडेटेड हुए। मैंने आपको 2019 में बताया था, वहाँ पे चार एक्ट कंसोलिडेट होकर बने थे। तो ये occupational safety health and working condition code भी बहुत सारे एक्ट को कंबाइन करके बना है, बहुत सारे एक्ट को मिलाकर एक कर दिया गया है और बहुत सारे सेक्शंस को घटाकर कम सेक्शन बना दिया गया है। तो इस एक्ट में टोटल 13 एक्ट्स कंसोलिडेट हुए हैं। कौन-कौन से हैं वो? The factories act 1948, The Mines Act 1952, the Dock Workers Safety Health Welfare Act 1986, BOCW 1996, Plantation Labour Act 1951, the Contract Labour Act 1970, Inter-State Migrant Act 1979, Working Journalist and Other Newspaper Act 1955, the Working Journalist Fixed Rate of Wages 1958, Motor Transport 1961, Sales Promotion Employees Act 1976, Beedi Cigar Workers 1966 and Cine Workers and Cinema Theatre Worker Act 1981. So दोस्तों टोटल 13 एक्ट्स को कंसोलिडेट कर कर OSHC Code बना दिया गया है। ये सारे एक्ट में जितने भी चीज़ें थी वो सबको समराइज करके एक कर दिया गया है। तो टोटल ये 13 एक्ट में सेक्शंस थे 622 सेक्शन, 622 सेक्शंस, जिनको बदल कर अब 143 यानी कि 143 सेक्शंस में बना दिया गया है। तो ये एक्ट छोटे हो गए और इतने सारे एक्ट अब आगे चलकर नहीं पढ़ने पड़ेंगे, सिर्फ एक एक्ट पढ़ेंगे तो उसी में हो जाएगा और उसी को अप्लाई भी करना पड़ेगा। दोस्तों मैंने आपको इतने सारे कोड के नाम इसलिए बताए, अ, मैंने आपको इतने सारे एक्ट के नाम इसलिए बताए हैं क्योंकि आपको ये बहुत काम आने वाले हैं। MCQs में आपसे यही क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछे जाएंगे कि कौन से एक्ट कंसोलिडेट होकर कौन से एक्ट बने हैं, जैसे Factories Act, Mines Act, ऐसे करके बहुत सारे MCQ बना दिए जाएंगे। मैं आपको इसके रिलेटेड MCQ दूंगी तो उससे आप प्रैक्टिस कर लेना। ओके, सो, अ, इस एक्ट में टोटल 143 सेक्शन आपको मिलेंगे जो कि 622 सेक्शंस को हटाकर कम किया गया है। सो, दोस्तों अब हम देखते हैं कि इसमें कुछ डेफिनेशंस नए ऐड हुए हैं, वो डेफिनेशन क्या-क्या हैं। सबसे फर्स्ट सिने वर्कर्स, जो सिने वर्कर एक्ट है उसमें मॉडिफाइड हुआ है और उसमें इंक्लूड हुआ है ऑल ऑडियो विजुअल वर्कर्स। पहले उसमें नॉर्मल वर्कर्स आते थे, ऑडियो विजुअल वर्कर्स इंक्लूडेड नहीं था, लेकिन अब सिने वर्कर में एक नया वर्ड ऐड हो गया है कि ऑल ऑडियो विजुअल वर्कर्स, मतलब अब ये सारे वर्कर्स को लेकर बात करेगा, हर कैटेगरी के वर्कर्स को लेकर। फिर नेक्स्ट है वर्किंग जर्नलिस्ट, ये मॉडिफाइड होकर हुआ है include journalist working in electronic media. पहले नॉर्मल खाली वर्ड था जर्नलिस्ट, लेकिन अभी नया वर्ड आया है include journalist working in electronic media. फिर फैमिली, फैमिली में भी इंक्लूड हुआ है एक नया वर्ड जो कि है डिपेंडेंट ग्रैंड पेरेंट्स, मतलब जो ग्रैंड पेरेंट्स हमारे दादाजी दादी जी लोग जो हमारे ऊपर डिपेंडेंट हैं, तो अब वो भी हमारे फैमिली में इंक्लूड होंगे, अगर बेनिफिट है तो फैमिली के अंदर वो भी आएंगे। Then inter state migrant workers employed directly by the employer beside the migrant worker.
Employed through contractor. पहले क्या था कि माइग्रेंट वर्कर को सिर्फ कॉन्ट्रैक्टर ही एम्प्लॉयमेंट देगा, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब एम्प्लॉय भी डायरेक्ट माइग्रेंट वर्कर को इंक्लूड कर सकता है, एम्प्लॉयमेंट दे सकता है। ओके, सो अब हम इस एक्ट के कुछ की प्रोविजंस के बारे में बात करेंगे। की प्रोविजंस यानी मेन चीज़ क्या-क्या चेंज हुआ है, मतलब वो तेरह एक्ट में जो था वही अभी हम लोग ये नए वाले एक्ट में भी पढ़ेंगे, लेकिन उन सबको समराइज़ करके क्या न्यू चेंजेस आए हैं वो मैं अब आपको बताऊंगी कि मेन पॉइंट चेंज पॉइंट क्या है। अगर आप लोग एक्ट पढ़ते हो आपको ये समझ में आ जाएगा, पुराना एक्ट ये था, न्यू एक्ट ये है, लेकिन एक्ट में चेंजेस किस जगह पे हुए हैं और उस एक्ट से क्या-क्या चीज़ें हटाई गई, क्या-क्या चीज़ें जोड़ी गई जो ये एक्ट बना, तो मैं आपको बेसिक पूरे अच्छे से क्लियर करवाऊंगी। सो की प्रोविजंस है flexibility in adapting new changes in health safety welfare of worker condition. जैसा कि मैंने आपको बताया ये एक्ट आया ही है वर्कर्स के कंडीशन को ध्यान में रखने के लिए। सो वर्कर के कंडीशन में क्या-क्या चीज़ें आती हैं, तो उनका हेल्थ, उनकी Safety, उनका वेलफेयर, मतलब उनका हर तरीके से अच्छा करना। तो अगर कोई भी चेंजेस नया आता है उनके हेल्थ Safety वेलफेयर को लेके, तो फटाफट उसको अडॉप्ट करना, उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगाना, ये है इस एक्ट का सबसे मेन प्रोविज़न। देन नेक्स्ट है all establishment ten और more workers other than mines and docks. So ये जो एक्ट है OSHC Act, ये कहाँ कहाँ अप्लीकेबल है, तो वो हर, अ, जगह पे, हर इस्टेब्लिशमेंट जहाँ पे दस या उससे ज़्यादा वर्कर काम करते हैं वहाँ पे ये एक्ट अप्लीकेबल हो जाएगा। लेकिन कहाँ पर नहीं होगा, तो माइंस एंड डॉक्स के जगह पे ये एक्ट अप्लीकेबल नहीं होगा, क्योंकि वहाँ पर कुछ और अप्लीकेबल होगा। अपॉइंटमेंट लेटर मैंडेटरीली, पहले वर्कर्स जब काम करते थे तो कोई अपॉइंटमेंट लेटर ये सब का रूल नहीं था, लेकिन अभी उन्हें अपॉइंटमेंट लेटर देना पड़ेगा, ये मैंडेटरी है, मतलब ज़रूरी है कि ये देना ही पड़ेगा। Then provide free of cost annual health checkups. अब वर्कर्स के, जैसे कि यहाँ पे वेलफेयर हेल्थ की बात है, तो, अ, वर्कर्स को free of cost annual health checkup देना पड़ेगा। साल में एक बार उनका हेल्थ चेकअप किया जाएगा जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, यानी कि फ्री रहेगा, पैसा नहीं लिया जाएगा वर्कर्स से। देन नेक्स्ट है inter state migrant register himself online. अच्छा दोस्तों, पहले क्या था कि वर्कर्स को, अ, बहुत ज़्यादा Offline मोड पे ही रजिस्ट्रेशन, अ, का मिलता था, ज़्यादा समझ भी नहीं आती थी उन्हें, लेकिन अभी गवर्नमेंट पूरी तरीके से हेल्प करेगी और उनका रजिस्ट्रेशन, Inter-State Migrant जो वर्कर्स हैं उनका रजिस्ट्रेशन Online होगा on Aadhaar, basically helpline number, helpline number से आधार के ज़रिए ही उनका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, फ़ोन पे ही रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। देन नेक्स्ट है one time travel fare employer. और वर्कर जब काम करने जाएगा तो एक टाइम का जो फ्रेट होता है, भाड़ा होता है, वो एम्प्लॉयर देगा, वो एम्प्लॉय जो है या वर्कर जो है वो नहीं देगा।
To constitute board who gives recommendation to central government and state government. अब दोस्तों यहाँ पर एक बोर्ड बनेगा, हमने हर एक्ट में देखा है एक बोर्ड बनता है। सो यहाँ पर जो बोर्ड बनेगा उसका क्या काम होगा, तो वो रिकमेंडेशन देगा किसको, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट को उनके पॉलिसी रिलेटेड मैटर पे। वो जो भी न्यू पॉलिसी बनाएंगे जो कि वर्कर के बेनिफिट में होगा, सो उसके ऊपर उन्हें आइडियाज़ देंगे, एडवाइस देंगे कौन, जो नए बोर्ड बनेंगे। Advice on administration of code, जो कोड आया है वो कैसे एडमिनिस्ट्रेट किया जाएगा, कैसे लागू होगा, किस किस जगह लागू होगा, उसमें क्या क्या न्यू चेंजेस करने हैं या क्या जो भी रिलेटेड मैटर है वो बोर्ड उसके ऊपर एडवाइस करेगी। Constitute safety committee by appropriate government, और एक सेफ्टी कमेटी बनेगी और उसे कौन बनाएगा, तो वो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट बनाएगा। Then employ women beyond seven P M and six A M. पहले जो एक्ट हमने जितने भी पढ़े हैं सब में हमने देखा था कि विमेन जो हैं वो सेवन पी एम और सिक्स ए एम के बाद, यानी यानी कि रात को सात बजे के बाद और सुबह छः बजे से पहले वो लोग काम नहीं कर सकती थी। लेकिन अभी क्या बोला जा रहा है कि वो लोग अब रात को और दिन में भी काम कर सकेंगी सात के बाद और छः के पहले, लेकिन with safety, holiday and their consent. उनकी मंजूरी ज़रूरी है इसमें और उन्हें हॉलीडे मिलना चाहिए और उनकी सेफ्टी का ध्यान रखते हुए अगर एम्प्लॉयर उन्हें सेफ रख सकता है तो ही वो उन्हें सात के बाद काम पे बुला सकता है। Single all India licence for five years, engage contract labour. अच्छा, अब जो लाइसेंस बनेगा ना वो एक ही लाइसेंस रहेगा जो कि पूरे इंडिया में चलेगा। अब स्टेट वाइज लाइसेंस नहीं होगा कि ये इस स्टेट का वर्कर का लाइसेंस है, ऐसा नहीं होगा। एक ही लाइसेंस बनेगा जो कि पूरे इंडिया में एक ही लाइसेंस रहेगा और वो वैलिड रहेगा पाँच साल तक। फिर नेक्स्ट है enable court to give fifty percent monetary penalty to worker who is a victim. दोस्तों पहले जो पेनल्टी होती थी वो डायरेक्ट जो हम पे कर देते थे तो उससे वर्कर का कोई लेना देना नहीं होता था, लेकिन अब जो पेनल्टी लगेगी ना उसका फिफ्टी परसेंट वर्कर को दिया जाएगा, लेकिन ऐसा वर्कर जो कि सही में विक्टिम है, विक्टिम है यानी कि जिसके ऊपर अत्याचार हुए हैं उन्हें विक्टिम कहा जाता है। तो जो वर्कर के ऊपर अत्याचार हुए हैं और उसकी गलती भी नहीं थी तो उसे फिफ्टी परसेंट पैसा जो भी पेनल्टी का है वो उसे दिया जाएगा। This code enhance health and safety benefit to all employees. ये कोड किसके बारे में बात करता है, तो ये वर्कर के Health and Safety के बारे में बात करता है, जो कि हमने ऊपर ही देखा और इस एक्ट के टाइटल जो नेम है उसमें भी यही बताया गया है। Journalist works 144 hours every four week. अब जर्नलिस्ट जो है वो काम करेंगे कितना, 144 आवर्स एवरी फोर वीक। चार वीक में यानी कि एक महीने में टोटल वो लोग 144 आवर्स काम अब करेंगे।
Daily working hour more than eight which is twelve but capped forty eight hours a week. दोस्तों पहले क्या था कि नौ घंटे से ज़्यादा काम नहीं हो सकता, लेकिन अभी क्या है आठ घंटे से ज़्यादा भी काम हो सकता है, लेकिन बारह घंटे तक। एक दिन में आठ से लेकर बारह घंटे तक काम हो सकता है, लेकिन वीकली कितना होगा, ओनली फोर्टी एट आवर्स। मतलब एक हफ्ता में, एक हफ्ते में टोटल अड़तालीस घंटे से ज़्यादा काम नहीं कराया जा सकता, लेकिन एक दिन में अगर चाहे तो बारह घंटे तक भी काम हो सकता है। ओके, सो अब लीव जो है वो रिड्यूस्ड हो गई है टू फोर्टी से लेकर वन एटी डेज़ तक के लिए। पहले लीव मिलती थी टू फोर्टी डेज़, अब मिलेगी वो one eighty days. One day break every twenty day, हर बीस दिन के बाद एक दिन का ब्रेक देना पड़ेगा। Leaves carry forward set at thirty, और जो लीव्स वर्कर यूज़ नहीं कर रहे हैं उस लीव्स को सेट ऑफ किया जा सकता है, मतलब नेक्स्ट ईयर ले जाया जा सकता है। कितने, सिर्फ only thirty leaves. Then factory act applies, ये एक्ट फैक्ट्री एक्ट में भी अप्लाई होगा, मतलब फैक्ट्रीज पे भी अप्लाई होगा। किस किस फैक्ट्रीज में, जहाँ पर बीस या ज़्यादा वर्कर काम कर रहे हैं विथ यूजिंग ऑफ पावर, मतलब इलेक्ट्रिसिटी के साथ काम कर रहे हैं बीस या उससे ज़्यादा वर्कर, तो वहाँ पर ये एक्ट अप्लाई होगा। और चालीस या उससे ज़्यादा वर्कर हो विदाउट यूजिंग ऑफ पावर, तो वहाँ पर ये एक्ट अप्लाई होगा। मतलब अगर पावर के साथ काम कर रहे हैं तो ट्वेंटी, पावर यानी इलेक्ट्रिसिटी, तो अगर पावर के साथ काम कर रहे हैं तो ट्वेंटी या मोर, विदाउट पावर यूज़ कर रहे हैं तो फोर्टी और मोर, वहाँ पर ये एक्ट अप्लाई होगा। हैजर्ड्स एक्टिविटी नो लिमिट, और अगर हैजर्ड्स एक्टिविटी है, कोई फैक्ट्री में हैजर्ड्स काम हो रहे हैं, ठीक है, तो जैसे एसिडिक रिलेटेड काम होते हैं ना, तो वहाँ पर कोई लिमिट नहीं है, मतलब एक वर्कर है तो भी वहाँ पर O S S C code को अप्लाई करना पड़ेगा। Okay, then state government empower exempt any new factory to create more economic activity. अब स्टेट गवर्नमेंट अगर चाहे तो कोई फैक्ट्री को एग्जेम्प्ट कर सकती है कि आप पे ये एक्ट अप्लीकेबल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि नए नए इकोनॉमिक एक्टिविटी को बढ़ावा देने के लिए बहुत सारे एक्ट रूल होंगे ना, तो बहुत लोग काम ही नहीं करना चाहते हैं कि काम करने से पहले इतने सारे एक्ट और रूल को फॉलो करना पड़ेगा। ओके, तो गवर्नमेंट छूट भी देती है, अगर स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो कोई फैक्ट्री को वो एग्जेम्प्ट कर सकती है कि कोई बात नहीं, आपको इतना रूल फॉलो नहीं करना पड़ेगा, ये स्टेट गवर्नमेंट के हाथ में है। देन माइग्रेंट वर्कर वो होंगे जिन्हें अठारह हज़ार पर मंथ मिलेगा, मतलब माइग्रेंट वर्कर को कितना सैलरी मिलेगा, तो eighteen thousand per month minimum मिलना ही होगा। ओके, ये एक लिमिट सेट कर दी गई है। तो दोस्तों इस एक्ट में हमने देखा इतने सारे प्रोविजंस, ओके, कि O S S C code में हमने इतने सारे की प्रोविजंस देखे। अब इसके पार्ट टू में मैं आपको और भी बहुत सारी चीज़ बताऊंगी, इससे रजिस्ट्रेशन रिलेटेड प्रोसेस और भी कुछ प्रोसेस। तो की प्रोविजंस आपको कैसे लगे? ये ही चेंजेस हैं जो उस एक्ट से इस एक्ट में हुए हैं। बाकी और जो एक्स्ट्रा सेक्शंस थे वो हटा दिए गए हैं, जितने भी मेन मेन सेक्शंस हैं वो रखे गए हैं, सबको ऐड करके समराइज करके, ठीक है। लेकिन मेनली चेंज जो था वो मैंने आपको बताया कि ये रिलेटेड चेंज हुए हैं।
ठीक है। और ये था सारा बेसिक। अगर आप ये देख लोगे तो आपको एटलीस्ट ये समझ में आएगा कि डिफरेंस क्या था उस एक्ट से इस एक्ट में, कहाँ कहाँ चेंजेस हुए हैं। तो ये जो की प्रोविजंस थे ना, ये सारे चेंजेस हुए हैं जो हमने वहाँ पर नहीं देखे थे, ठीक है। सो, नेक्स्ट पार्ट में मैं आपको और डिटेल्स में बताऊंगी, इस पार्ट में यहीं तक। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप एक लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट करना ना भूलें। कमेंट में मुझे बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आपको कोई नया टॉपिक चाहिए आप मुझे वो भी बता सकते हो। अगर आपको नोट्स चाहिए इस एक्ट से रिलेटेड या इससे और भी एक्ट से रिलेटेड तो आप वो भी मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो। आपको सारी इन्फॉर्मेशन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि जो भी अभी न्यू वीडियोज़ अभी आने वाले हैं सारे एक्ट के, वो आप तक पहुंच जाएंगे, आपसे चैनल वरना मिस हो जाएगा। So thank you friends.